स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल टेकनिकल कंवेयर में जहांपर टेकनोलोजी को आप तक पहुचाना हमारी जिम्मेदारी है तो चलिए दोस्तो आज हम बात करने वाला है एक ऐसे फोन के बारे में जिसके एलिए सारी दुनिया बड़ी स्पेस अबी से इंतजार कर रही है जो की आता है OnePlus की तरफ से जी हा मैं बात कर रहा हूँ OnePlus 8 और OnePlus 8 Pro के बारे में दोस्तो OnePlus 8 और OnePlus 8 Pro इंडिया में रिलीज होने वाला है 14 एपरिल यानि की आज रात 8 बजे लेकिन दोस्तों release के पहले कुछ leaks आ चुके है हमारे पास जिनको मैं आप तक share करना चाहता हूँ तो चलिए हम शुरू करता है OnePlus 8 के साथ तो दोस्तो OnePlus 8 आता है एक punch hole display के साथ जहाँ पर हमें screen size जो है हमें 6.55 inch की देखने मिल जाती है जो edges है हमारे वो यहाँ पर अपके curve कर दियेगा है अब बात करते है हमारे resolution की तो resolution हमें यहाँ यहाँ पर 1080 by 2400 pixels का देखने मिलता है तो चलिए दोस्तों आप बात करते है body और design के बारे में तो यहाँ दोस्तो OnePlus 8 में हमें front और back में corning gorilla grass का protection देखने मिलता है वही थिकनेस की बात करी जाए तो OnePlus 8 8 mm थिक होने वाला है और 180 grams का weight हो सकता है color की बात करी जाए तो दोस्तों हमें OnePlus 8 3 color में देखने मिल सकता है जो की black, green और glow जी हाँ दो नए color हमें देखने मिल सकते है जो की है green और glow camera की बात करी जाए तो OnePlus 8 आता है triple camera setup के साथ जहाँ पर हमारा primary camera होगा 48 megapixel का Sony IMX 586 sensor के साथ में यहाँ पर हमें OIS और EIS का support देखने मिलता है second lens जो होगी हमारी वो होगी macro lens जो की होगी 2 megapixel की जहाँ पर हमे aperture 2.4 का देखने मिलता हो यहाँ पर भी हमें OIS का support देखने मिलता है बात करता है third lens की बारे में तो वो है ultra wide lens जो होगी 16 megapixel की जहाँ पर हमें 2.4 का aperture देखने मिलता हो और यहाँ पर हमें 116 degree का field view देखने मिलेगा friend camera की अगर बात करें तो दोस्तो OnePlus 8 हमें देखने मिलता है 16 megapixel के selfie camera के साथ जो होगा Sony IMX 471 के sensor के साथ में जो आता है हमारे 2.45 के aperture के साथ में यहाँ पर भी हमें EIS का support निखने मिलता है और यहाँ पर हम full HD plus में video record कर सकते हैं जो होगी 30 fps पर बात करी जाए connectivity की तो यहाँ पर दोस्तों हमें 5.1 Bluetooth का support मिलता है dual band GPS वाइफा 6.1 NFC support और यहाँ पर हमें dual speaker जो आते है Dolby surround sound के साथ में और यहाँ पर हमें USB-C port मिलता है जी है दोस्तों हमें इस बार भी 3.5 mm headphone jack नहीं मिलने वादा तो अब बार यह आती है processor RAM और storage की तो दोस्तों OnePlus 8 हमें देखने मिलेगा Qualcomm Snapdragon 865 के processor के साथ में जो की आता है GPU and Reno 650 के साथ में RAM की बात करी जाए तो हमें यहाँ पर दो विरिंट एकने मिलेंगे जो आते है 8GB RAM और 12GB RAM जो होगा DDR4 पर बात करी जाए storage की तो यहाँ पर हमें 128GB और 256GB विरिंट मिलेगा जो की आता है UFS 3.0 के साथ में तो दोस्तों यह थी OnePlus 8 के सारी specification तो चलिए अब बात करते है OnePlus 8 Pro के बारे में तो दोस्तों अगर OnePlus 8 Pro की बात करी जाए तो यह थोड़ा ज्यादा premium हो सकता है तो चलिए शुरू करते है OnePlus 8 Pro के displacement हो साथ में जिसके साथ हमें in-display fingerprint scanners भी ज़रूर मिलेगा अब बात करीजाए glass protection की तो यहाँ पर हमें 3D cornering correla glass का production मिलता है Build or design की बात करीजाए तो दोस्तो OnePlus 8 Pro आता है 8.5 mm के thickness के साथ में वही बात करीजाए इसकी weight की तो दोस्तो यह phone होगा 190 grams का और रही बात इसके color variant की तो दोस्तो OnePlus 8 Pro हमें 3 color variant में देखने मिलेगा जो क्यों होगा black, green और blue दोस्तो अगर OnePlus 8 Pro के camera setup की बात करीजाए तो यह काफी premium होने वाला है जहाँ पर हमारा primary camera setup होगा जो होगा 48MP का Sony IMX 689 sensor के साथ में यहाँ पर भी हमें OIS और EIS का support देखने मिलता है जो second camera lens होगा वो होगा हमारा telephoto camera जो होगा 8MP का यहाँ पर भी हमें OIS का support देखने मिलता है और जो आता है 2.4K aperture के साथ में तीसरा जो camera lens होगा वो होगा हमारा ultra wide lens जो होगा 48MP के साथ में और यहां यहां पर हमें field of view 119 degree का देखने मिल सकता है और जो हमारा चौता camera होगा वो होगा हमारा color filter वाला यह काफी like shooting में या काम आ सकता है तो दोस्तों अगर battery की बात करेज़े तो OnePlus 8 Pro में हमें 4510 mAh की battery देखने मिलती वही हमें wireless charging का support में देखने मिलेगा वाप charge 30T का और सबसे बड़िया बात यह है कि हमें इस बार OnePlus 8 Pro में wireless charging का support भी मिलता है जी हां OnePlus की series में OnePlus 8 Pro सबसे पहला phone होगा जो wireless charging support करेगा दोस्तों प्रोसेसर RAM और storage की बात करी जाए तो OnePlus 8 Pro में हमें Qualcomm का Snapdragon 865 देखने मिलेगा जो की होगा GPU and Reno650 के साथ में और वही RAM की बात करी जाए तो हमें यहाँ पर दो वेरियंडेकने मिलेगे 8GB RAM और 12GB RAM DDR5 के साथ में storage की बात करी जाए तो हमें यहाँ पर 128GB वेरियंड और 256GB वेरियंड मिलेगा जो होगा UFS 3.0 के support के साथ तो दोस्तों यह थे सारे OnePlus 8 और OnePlus 8 Pro के specification सो इसी के साथ हम वीडियो एंड करते हैं अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करे, share करे और हाँ हमारे channel को subscribe करे सो मिलता हूँ आप से एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए keep smiling and be safe